नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चने के बेसन की बहुत ही चटपटी रेसिपी, जिसे एक बार बना लेंगे तो यकीन मानिए बार बार बनाना चाहेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, कम समय में कम खर्च में ढेर सारा बनके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ली हूँ एक कप के करीब चने का बेसन। आपको जितना भी बेसन का बनाना होगा उस हिसाब से आप बेसन ले लीजिएगा। बेसन छाना हुआ है हमारा, तो इसे अच्छे से एक बार छान के लीजिएगा। अब इसे डाल लेती हूँ कटोरे में। अब क्या करना है, हमें इसमें डालना है थोड़ा सा हरी मिर्ची, अदरक का टुकड़ा और दो चार कली लहसुन का। तो यहाँ पर दो हरी मिर्ची और एक इंच अदरक का टुकड़ा डालूँगी और दो चार हरी मिर्ची लहसुन का कली को। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले इसमें क्या करना है, हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के बेसन को गाढ़ा घोल तैयार करना है। थोड़ा पानी डाल के घोलिएगा तो इसमें कोई भी गुठली नहीं पड़ेगा, बेसन हमारा बहुत अच्छे से घुल जाएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा और चैनल पर नए हैं, हमारी वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, तभी अगला वीडियो हमारा आपके पास जा पाएगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे। अब बेसन को इसी तरीके से घोलना है, तो इसका कोई भी नाप तोल नहीं है। बेसन में थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाइए और इसे घोलते जाइए। तो देखिए फ्रेंड्स, बेसन को थोड़ा ज़्यादा करके फेंटिएगा जिससे कि ये फूलेगा और आपका जो रेसिपी है बहुत ही अच्छा बनेगा, हल्का बनेगा। बेसन हमारा घुल चुका है। अब इसे रख देती हूँ साइड में और हरी मिर्ची और लहसुन और अदरक का दरदरा सा पीस के तैयार कर लेती हूँ। तो इसमें पानी नहीं डालना है, जार में डाल देती हूँ अदरक का टुकड़ा और बाकी का सारा मसाला, और कुछ भी इसमें नहीं डालना है हमें। आप लहसुन खाते हैं तो दो चार कली डाल लीजिए, नहीं खाते हैं तो बिना लहसुन का ही बना ले, सिर्फ अदरक और हरी मिर्ची डाल के, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। तो इसे अच्छा से क्रश करके लेके आती हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर हमारा अदरक और हरी मिर्ची का क्रश हो चुका है। अब इसे बेसन के साथ ही डाल देती हूँ अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें डाल दी हूँ। अब क्या करना है, हमें इसे वापस से मिक्स कर लेना है। आप पापड़ बनाने के शौकीन हैं, तरह तरह के पापड़ आप घर में बना कर रखना चाहते हैं, आपको किसी भी तरह के पापड़ की रेसिपी चाहिए होगा तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। मैं हर तरह के पापड़ की रेसिपी का वीडियो का लिंक आपको दे सकती हूँ, जिसमें चने दाल के पापड़, उड़द दाल के पापड़, चावल के पापड़, टमाटर के पापड़, हर तरह के पापड़ की रेसिपी हमारे चैनल पर है तो आप चाहें तो वीडियो का लिंक हमसे ले सकते हैं। अब इसमें डाल दी हूँ स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद फिर से हमें वापस से इसे अच्छे से घोलना है। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हमारा बेसन का गाढ़ा सा घोल तैयार हो चुका है। अभी इसे रख देती हूँ साइड में। अब यहाँ पर ले ली हूँ चावल। तो इस चावल को पाँच से छः घंटा पहले अच्छे से धुल के और डाल दी थी फूलने के लिए। अरवा चावल है तो हमारा चावल बहुत अच्छे से फूला हुआ है। चावल के साथ बेसन और चावल के साथ आज मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा चटपटा और मज़ेदार बनने वाला है। तो फ्रेंड्स, चावल को डाल लेती हूँ मिक्सर जार में और इसके साथ क्या करूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के इसका एकदम फाइन हमें पेस्ट बनाना है। चावल को एकदम बारीक पीसना है तो थोड़ा सा पानी डाल के चावल को पीस लेती हूँ अच्छे से एकदम बारीक करके। उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि इसे करना क्या है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे पीस के लेके आती हूँ। चावल हमारा बहुत अच्छे से पीस चुका है, बिल्कुल भी दरदरा नहीं है, अच्छे से फूला होता है तो चावल को पीसने में कोई दिक्कत नहीं होता है। यदि आपको लगे कि चावल थोड़ा सा ज़्यादा मोटा रह गया है तो आप इसे छान के ले सकते हैं छन्नी से। अब चावल को भी डाल देना है बेसन के अंदर। थोड़ा सा पानी जार में डाल के वापस से आप बेसन में डाल लीजिएगा, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा मोटा गाढ़ा घोल नहीं चाहिए होगा, थोड़ा पतला ही चाहिए। तो इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसमें हल्दी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, ये ऐसे ही रहेगा, जो इसका अपना कलर है वही कलर रहेगा। और अच्छे से इसे फेंटना है, फेंटने वाला काम थोड़ा आप ज़्यादा अच्छे से कीजिएगा तो ये बहुत अच्छा बन के आता है, तैयार होता है। फ्रेंड्स, आपको सन ड्राइड केले की चिप्स की रेसिपी चाहिए जिसे एक बार बनाए साल दो साल तक स्टोर करके रखें, तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दूंगी जिस तरीके से आप बना के केले का चिप्स को रख सकते हैं, जब चाहें इस्तेमाल करें और बाकी का डब्बे में बंद करके आप रख सकते हैं, व्रत में भी खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रेसिपी है। तो देखिए, अब इसे दो से तीन मिनट तक छोड़ देना है रेस्ट करने के लिए, जिससे कि बेसन और चावल का आटा थोड़ा फूल जाए, चावल पिसा हुआ और बहुत अच्छे से ये तैयार हो। तो देखिए, कुछ इस तरीके का पतला घोल चाहिए होगा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा इसे नहीं रखना है। जितना अच्छा से पतला रहेगा उतना अच्छा आपका रेसिपी बनेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे दो से तीन मिनट तक छोड़ दी थी, करीब पाँच मिनट तक छोड़ दी हूँ। अभी हमारा जो है बैटर एकदम तैयार हो चुका है। इससे ही बना के आपको दिखाती हूँ। आज का रेसिपी कुछ अलग है, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। हर एक तरह की वीडियो आप लोग देखा करें फ्रेंड्स, हमें सपोर्ट किया करें। तो देखिए, यहाँ पर डाल ली हूँ तवा को अच्छे से गर्म होने के लिए। अब तवा पर एक दो बूंद तेल का डाल देना है, बस एक आध बूंद जैसा आप देख पा रहे हैं। इसके ऊपर से डालना है हमें पानी का छींटा।
उसके बाद इसे पोंछ के किसी भी कपड़ा से एकदम साफ़ कर लेना है, क्लीन कर लेना है। इसमें सिर्फ इसे चिकना करना है हमें तवे को, तो पानी और थोड़ा सा तेल डाल के तवे को चिकना कर ली हूँ। अब देखिए फ्रेंड, जो घोल को तैयार की हूँ, जो बैटर अभी घोल के चावल और बेसन का दिखाई हूँ, उसे डाल लेना है। कोई भी ग्लास में आप उसे डाल लें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ग्लास में डाल ली हूँ। अब इससे ही बनेगा हमारा रेसिपी। बस घोलो और झटपट से ढेर सारा रेसिपी बना लो। अब ग्लास से इस तरीके से डाल देना है। डालने के बाद इसे अच्छे से फैला दीजिए और गैस की आंच को मीडियम रखना है। अब इसके ऊपर से ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगाने के बाद दो मिनट तक इसे पकने देना है एक तरफ से। उसके बाद इसे ढक्कन को हटाना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसमें अच्छा सा भाप बन चुका है, आप देख पा रहे हैं। अभी ढक्कन को हटा देती हूँ। अब इसके ऊपर से बस एक आध बूंद कहीं कहीं आपको तेल टपकाना है, ज़्यादा तेल नहीं डालना, ये बिना तेल वाली ही रेसिपी है। उसके बाद क्या करना है, इसे पलट देना है। चारों तरफ से आप किनारे को इस तरीके से छुड़ा ले, बहुत ही अच्छे से ये छूट जाता है। जब एक तरफ से सिक जाए उसके बाद आप इसे दूसरे तरफ से पलटिएगा। और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, हेल्दी तो ये है ही है, क्योंकि इसमें ना ही तेल पड़ा है ना ही कुछ मसाला पड़ा है अलग से। तो देखिए फ्रेंड, जब एक तरफ से इसका कलर चेंज हो गया है, फिर इसे पलट के दोनों तरफ से सेकना है हमें। ऐसा नहीं है कि एक ही तरफ से नहीं, दोनों तरफ से सेकिए, तब अच्छे से ये सिकेगा और चावल और बेसन जो है अच्छे से पकेगा। और इसे आप किसी भी चटनी के साथ, चटपटा चटनी के साथ खा सकते हैं। आलू के रस वाले सब्जी के साथ खा के देखिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। आप झटपट से इसे बना के खाना चाहते हैं तो इसे टोमेटो केचप के साथ खाइए, एकदम मीठी चटनी, खट्टी चटनी, कोई भी इमली की चटनी, धनिया की चटनी, किसी के भी साथ खाएं, ये बहुत ही मस्त लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से बारी बारी से आपको बना लेना है और तवा को सिर्फ एक ही बार आपको क्लीन करना है। बार बार इस पे ना ही तेल लगाना है ना ही पानी डालना है और इसी तरीके से सारे को बना के तैयार कर लेना है। तो ये चावल और बेसन का बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है, ना ही इसे डोसा बोला जाए ना ही इसे ये एक तरह से चीला है फ्रेंड्स। बहुत ही पतला पतला, बहुत ही अच्छा से खाने में ये टेस्टी लगता है और बनाना भी एकदम आसान है। बस घर में पड़े कुछ सामानों से आप बना के इसे तैयार कर सकते हैं। बेसन के जगह पे आप चाहें तो चने दाल को फुला के साथ में चावल और चने दाल को पीस के भी ले सकते हैं, बना सकते हैं। तो चलिए इसे भी पलट देती हूँ अच्छे से। ये काफ़ी पतला पतला बनता है।
तो इसे भी पलट के आपको दिखाती हूँ बहुत ही अच्छा से। देखिए फ्रेंड्स, अब इसे पलट के और दोनों तरफ़ से सेक लेती हूँ। सेकने के बाद आपको दिखाती हूँ। वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लें अगला रेसिपी देखने के लिए। तो देखिए ये भी अच्छे से सिक रहा है एक तरफ़ से। इस पर आपको ज़्यादा तेल चाहिए होगा तो ज़्यादा तेल डाल के भी बना सकते हैं। थोड़ा थोड़ा तेल डाल के बनाएँगे तो भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए इसे निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से झटपट से आप बना के तैयार कर लीजिए। रोटी बनाने में अस्कत लग रहा है तो आप इसी को बना के इस बार खा के देखें कैसा लगा। खाने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.